Hello everyone, welcome to my channel. I am Sumit Malviya. आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है कि हम AD CODE Registration के बारे में आपको मैं एक Advisory इशू करी है गवर्नमेंट ने, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि वो एक न्यू Advisory है और उसमें क्या बताया गया है कि AD CODE Registration कैसे करना है और आगे क्या होने वाला है, उसके लिए Advisory इशू करी करी गई है CBIC के द्वारा, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ठीक है, हम्म, ठीक, ये director general director general system and data management ने मैंने मैनेजमेंट ने AD CODE के लिए, AD CODE Registration के लिए एक Advisory इशू करी गई है, जो मैं आपको पूरी तरह एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ये 14 जून 2022 को, को इनने Advisory नंबर 10 2022 इशू करी थी, है ना। ये कैटेगरी है AD CODE EXPORT, EXPORT के लिए जो इन्होंने Advisory इशू करी है। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आपको किसी भी तरह की Services चाहिए तो आप हमारे नंबर seven triple zero double one zero nine five zero पर कॉल कर सकते हैं। AD CODE Registration, ICEGATE Registration, any other Services के लिए आप हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। और इसके अलावा हमारे पास हमारे पास Private Limited कंपनी का registration, LLP, ROC filing, startup India, digital signature, GST return and refund, ISO certification, ICEGATE का registration, AD code, IEC code, certificate of origin, APEDA, RCMC, trademark, free sale, ISO और आदि Services प्रोवाइड की जाती है, जिसके लिए आप seven triple zero double one zero nine five zero पे कॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सब्जेक्ट में ये बता रहा है कि change in system of respect of AD code registration in export. तो एक्सपोर्ट के केस में जो AD CODE का रजिस्ट्रेशन हम करते हैं उसमें ये बता रहा है कि आगे क्या होने वाला है। तो there was a demand for the trade, AD code should be required to be registered only once in custom system for filing document across the custom location. तो ऐसी डिमांड आ रही थी ट्रेड की कि हम एक बार किसी एक लोकेशन पे AD CODE रजिस्टर्ड करें तो वो ऑल ओवर इंडिया के सारे पोर्ट्स पे एप्लीकेबल हो जाए। ठीक है, to facilitate trade the following changes. तो इसको जो ट्रेड है इसको सिंपल करने के लिए उनने AD CODE Registration में कुछ चेंजेस किए गए हैं, वो मैं वो इन्होंने इस Advisory में बताया गया बताया है। तो ये जो पहले जो प्रोसेस थी उसमें ये होता था कि AD CODE जिस बैंक के साथ एसोसिएटेड है सिस्टम में, मतलब AD CODE यूज़ किया जाता था शिपिंग बिल फाइल करने के लिए किसी भी कस्टम के लोकेशन के लिए, और जो भी सेपरेट पोर्ट्स होते थे उन पे आपको क्या करना था कि मल्टीपल आपको हर टाइम हर पोर्ट पे वो डॉक्यूमेंट फाइल करके उसको रजिस्ट्रेशन करना होता था। कि हम हमारे जैसे कि एक AD CODE है तो हम जैसे कि मुंबई नवा शेवा पे अलग करेंगे, दिल्ली पे अलग करेंगे, बेंगलोर पे अलग करेंगे, चेन्नई पे अलग करेंगे, सब पे हमें अलग अलग करना पड़ता था। तो इन्होंने न्यू चेंज ये लाया है कि AD code will be associated with bank will now required to be registered in the in the system at only one port and thereafter the AD code would be available in the all the custom location. मतलब आपने किसी भी एक पोर्ट पे यदि AD CODE Registration कर दिया है तो वो ऑल ओवर इंडिया के लोकेशंस पे एप्लीकेबल हो जाएगा।
और ये प्रोसेस ऑनलाइन ही चलेगी, ऑफलाइन और मैनुअल, मैनुअली और सी एच और कस्टम का रोल इनमें ख़त्म कर दिया है। ये हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन होगी, ठीक है। For the new AD code registration और updation at any port the same has been registered through online request ICEGATE के थ्रू ही होगा, ठीक है। और मैंने इसके ऊपर डिटेल वीडियो बनाया हुआ है कि ICEGATE में आप रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, AD CODE का रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, आप मेरे पिछले वीडियो में देख सकते हैं कि मैंने उसको कि हमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। The option to add modify AD code account against the IC has been disabled in I ICES under CL के रोल। तो जो सी एल के रोल मतलब जहाँ से कस्टम हाउस से जो अप्रूव होता था वहाँ पर उन्होंने ऐड और मॉडिफाई मतलब जो भी हम करते थे वो उसको रिमूव कर दिया है। As in existing procedure the request would be approved by officer under the C L K role in particular port. तो एक्चुअली होता था कि होता क्या था कि जब हमने दिल्ली के पोर्ट के लिए अप्लाई किया तो दिल्ली के पोर्ट का जो कस्टम ऑफिसर होता था वो उसको चेक करता था एंड अप्रूव करता था। तो उन्होंने क्या किया कि उनका रोल हंड्रेड परसेंट अभी खत्म कर दिया है। Once the AD code is registered against the IC at AD port the same can be use for the all the ports. यदि हमने एक मतलब इसका मतलब ये है कि हमने एक पोर्ट पे हमारा AD CODE रजिस्टर्ड कर दिया तो वो सारे पोर्ट्स पे आपको दिखेगा। There is no requirement to separate registration and other port, मतलब हमको अलग अलग पोर्ट पे रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा। Further any changes amendment in particular AD code account detail have to be done at the port of registration only, the port chosen in IC at the time of making application of the registration. मतलब यदि आपको आपका AD code फॉर एग्जांपल आपका H D F C bank में अकाउंट था, अब आप चाह रहे हो कि मुझे एच डी एफ सी की सर्विस अच्छी नहीं लग रही है, मुझे आई सी आई सी बैंक में जाना है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि जिस भी पोर्ट पे आपने आपने रजिस्ट्रेशन किया था, फॉर एग्जांपल आपने आपने बेंगलोर एयरपोर्ट पे किया था, तो आपको बेंगलोर एयरपोर्ट पे ही जाके बेंगलोर एयरपोर्ट को ही अमेंडमेंट करना पड़ेगा। जैसे आप उसको अमेंडमेंट करोगे और वो जैसे उसको उसको अप्रूव, वो अप्रूव होगा तो वो ऑल ओवर इंडिया पे वो सेम बैंक एप्लीकेबल हो जाएगा, ठीक है। There can be multiple AD code associated with the account registered against in the IC. For जब पिछला था उसमें बहुत सारे AD CODE मतलब AD CODE एसोसिएटेड थे उस IEC के साथ, मतलब एक IEC पे बहुत सारे AD CODE रजिस्टर्ड थे अलग अलग बैंक के। No changes have been made in, in this regard as explained above. All the multiple AD code will be have changed have, have to be registered in the system at the one port of the explained above. Thus for an IC there is a, can be different port registration for the different AD code. तो अब लेकिन ऐसा नहीं होगा डिफरेंट मतलब डिफरेंट पोर्ट्स के लिए आपको डिफरेंट AD CODE Registration करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप किसी भी सिंगल पोर्ट पर रजिस्ट्रेशन करके वो पूरे ऑल ओवर इंडिया एप्लीकेबल हो जाएगा, ओके। और आपको यदि AD CODE Registration कराना है तो आप हमारे नंबर सेवन ट्रिपल जीरो डबल वन जीरो नाइन फाइव जीरो पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। पॉइंट नंबर थ्री बोल रहा है further the existing AD code associated account registered for the IC the custom port where the last shipping bill with a particular AD code was a file has been taken as the port registration of the AD code in the system. The detail of port registration each registered AD code against the IEC will be available on the ICEGATE login ID.
under the bank account management. मतलब आपने जिस भी, यदि फॉर आपने लास्ट जो शिपमेंट फाइल किया था, जो जो लास्ट आपका शिपिंग बिल जनरेट हुआ था, उस लोकेशन पे जो आपका AD CODE रजिस्टर्ड था वो ऑल ओवर इंडिया की अब से वो पूरे ऑल ओवर इंडिया के जितने भी पोर्ट है उन पर एप्लीकेबल हो जाएगा। और AD code against the it would be available, या आप ICEGATE पे लॉग इन करके बैंक अकाउंट मैनेजमेंट में जाके के ऑप्शन में जाके चेक कर सकते हैं। As the explained above, any changes amendment in the particular AD code account detail we have be done at the that port only. मतलब जिस पोर्ट पे आपने रजिस्ट्रेशन किया था आप उस पोर्ट पे जाके ही, मतलब उस पोर्ट की लोकेशन पे ही अमेंडमेंट करोगे तभी वो सारे पोर्ट्स पे एप्लीकेबल होगा, किसी और पोर्ट पे करोगे तो एप्लीकेबल नहीं हो पाएगा। Trade, trade under your jurisdiction to be guided suitably and officer informed. Any issue faced may be forwarded team. यदि आपको कोई इशू होता है तो आप इस पर मेल कर सकते हैं, टीम को फॉरवर्ड कर सकते हैं, ठीक है। और आपको किस, ये किसी भी तरह की सर्विस चाहिए AD CODE से रिगार्डिंग तो आप हमारे नंबर 7000110950 पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और thank you for watching this video. Have a nice day.